हेलो स्टूडेंट्स, मैं रवि रंजन आप लोगों का स्वागत करता हूं magnet brains Hindi medium में, जो आपको प्रोवाइड करता है सातवीं से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर दो चैप्टर आपको फ्री करवाएं और उसके बाद कह दिया जाए बाकियों के लिए सब्सक्रिप्शन लो या फिर कोई चार्ज पे करो तब जाके कंप्लीट वीडियोस मिलेगी। तो भाई ऐसा यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ आपको मिलता है best quality content, complete content, और इसके लिए आपको किसी तरह का कोई भी चार्ज नहीं पे करना। भाई ये तो बहुत अच्छी बात। चलो इसी बात के साथ करते हैं आज के सेशन को स्टार्ट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं चतुर्भुज चैप्टर, जो कि भाई कक्षा नौवीं का पाठ आठ है, और इस चैप्टर का हम करने वाले हैं सुपर 30 मिनट रिवीजन। यानी आज के इस 30 मिनट के सेशन, लगभग 30 मिनट का सेशन है, जिसके अंदर हम पूरे चैप्टर को फुल रिवाइज करने वाले हैं और साथ ही साथ कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी करेंगे। तो यहां पर इस सेशन को अगर आपने देख लिया तो आपकी तैयारी बेहतरीन हो जाएगी और चतुर्भुज आपके बिल्कुल माइंड में सेट हो जाएगा। तो यहां पर एक फास्ट रिविजन हम करने वाले हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है भाई, इससे पहले हम इस चैप्टर के पूरे NCERT का सॉल्यूशन भी कवर कर चुके हैं। साथ ही साथ इस चैप्टर का हमने एमसीक्यूज की सीरीज अवेलेबल करवा रखी है और और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज भी अवेलेबल है और वन शॉट रिवीजन भी अवेलेबल है। और आज हम एग्जाम टाइम के लिए मात्र 30 मिनट का एक full super 30 minute revision complete करने वाले हैं। तो भाई आखिर तक बने रहिए, मजेदार सेशन होने वाला है और बिल्कुल कंप्लीट करने वाले हैं। तो करते हैं सेशन को स्टार्ट और देखते हैं क्या क्या चीजें हैं। तो यहां पर सबसे पहले हम देखेंगे चैप्टर में क्या क्या चीजें हैं। तो चैप्टर में हमारे पास जो है भाई चतुर्भुज की भूमिका, <clears throat> पहले हम जानेंगे चतुर्भुज होता क्या है, उसके इंट्रोडक्शन के बारे में। उसके बाद चतुर्भुज के कोणों का योग जो है यानी एंगल सम प्रॉपर्टी quadrilateral की, उसके बारे में देखेंगे। और उसके बाद चतुर्भुज के प्रकार, कितने टाइप्स के क्वाड्रिलेटरल्स होते हैं वो देखेंगे। समांतर चतुर्भुज की प्रॉपर्टीज क्या होती है, गुण क्या होते हैं वो भी हम देखेंगे। और उसके बाद हम देखेंगे चतुर्भुज की महत्वपूर्ण परिमेय, यानी इस चैप्टर में जो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम्स है, परिमेय है, उनको भी हम डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद नेक्स्ट हमारा जो मध्य बिंदु परिमेय, मोस्ट इंपॉर्टेंट मध्य बिंदु परिमेय है, उसको भी हम डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो करते हैं सेशन को स्टार्ट और एक एक करके सबको करते हैं फिनिश। ओके, चलो भाई, तो यहां पर सबसे पहले की मैं बात करता हूं चतुर्भुज की भूमिका, यानी चतुर्भुज होता क्या है। तो सबसे बेसिक डेफिनेशन, चतुर्भुज होता क्या है। तो चतुर्भुज के बारे में आपको बताऊं तो भाई चार भुजाओं से बंद आकृति को चतुर्भुज कहते हैं। भाई ये सिंपल सी डेफिनेशन बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। भाई चार भुजाएं होनी चाहिए और उससे आकृति बंद होनी चाहिए, तो उसे कहा जाता है चतुर्भुज। जैसे कि हम यहां देख पा रहे हैं कि भाई एक हमारे पास कुछ इस तरीके का, ये मैंने लिखा भाई एक ये इस तरीके के चतुर्भुज हो गया। इसमें से कितने भुजाएं हैं, तो भाई एक भुजा, ये पहली भुजा है, ये दूसरी भुजा है, ये तीसरी भुजा है और ये चौथी भुजा है। भाई ये चार भुजाएं हैं, तो चार भुजाओं से बंद आकृति को चतुर्भुज कहते हैं। ओके, वैसे अगर मैं चार भुजा कुछ ऐसी बना दूं तो अब ये क्या चतुर्भुज है, तो नहीं है भाई, चार भुजाओं से बंद आकृति होनी चाहिए। यानी इसकी बात हम मैं करूं तो भाई इसके अंदर भुजाएं कितनी हैं, तो भाई चार हैं। ठीक है, इसके जो शीर्ष हैं, यानी कि मैं बात करता हूं ए बी सी और डी, यानी इसके शीर्ष भी चार होने चाहिए, ठीक है। और इसके अंदर जो कोण बनेंगे वो भी चार बनेंगे भाई, ये एक कोण यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, भाई शीर्ष है वहीं से कोण बनेंगे। तो यहाँ से आप बिल्कुल बेसिक चीज समझ चुके होंगे कि चतुर्भुज होता क्या है। तो चार भुजाओं से बंद आकृति को चतुर्भुज कहते हैं, जिसमें कि चार भुजाएं होती हैं, चार शीर्ष होते हैं और चार ही कोण बनते हैं इसके। डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई ठीक है, तो ये तो इंट्रोडक्शन पार्ट जो कि आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो। अब चलते हैं कुछ नए पे, यानी आगे की बातें। तो यहाँ पर हम देखते हैं, तो यहां पर भाई नेक्स्ट में क्या है, तो एंगल सम प्रॉपर्टीज के बारे में देखते हैं। यानी कि यही जो आपका चतुर्भुज है इसके चारों कोणों का योग कितना होता है। तो चारों कोणों के योग की बात की जाए तो भाई कोण ए प्लस में कोण बी, आप फटाफट कमेंट भी कर सकते हो कि चारों कोणों का योग क्या होता है, ठीक है। मैं जब तक लिख रहा हूं कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी प्लस में कोण डी, भाई प्लस में कोण डी बराबर में होगा 360 डिग्री। भाई ये चीज होता है हमारे पास। ओके, अब मैं एक चीज आपको फॉर्मूला जस्ट इसी के साथ लगे हाथ आपको बता ही देता हूं कि भाई जितनी भुजा, जैसे कि यहां पर हम देख पा रहे हैं भुजाओं की संख्या चार है, तो भाई इसका, इसके चारों कोणों का योग कितना होगा। तो इसका एक सीधा फॉर्मूला है कि कोणों के योग का फॉर्मूला होता है n माइनस दो गुने में एक सौ अस्सी होता है, याद रखना। इससे आपका कोई भी आपका बहुभुज आ जाए, पॉलिनोमियल आ जाए, उसके आपको टोटल कोणों का योग ज्ञात कर पाओगे। जैसे कि चार भुजाएं तो n का मान चार रखा, चार में से दो गया दो बचा और दो गुने में एक सौ अस्सी, एक सौ, तीन सौ साठ आ रहा है। वहीं त्रिभुज की बात करें तो तीन में से दो गया तो एक बचा, एक गुने में एक सौ अस्सी, त्रिभुज का कोण, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है। वहीं अगर पंचभुज की बात करें तो भाई पांच माइनस दो आ जाएगा, ठीक है, तो तीन आ जाएगा, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह चौवन, पाँच सौ चालीस डिग्री आ जाएगा पांच भुजा वाले में। तो हमें ज्यादा पर नहीं जाना, बट आपको एक फॉर्मूला मैंने यहां पर बता दिया जिससे कि आप कोई भी कितने भी भुजाओं वाले आपके बहुभुज आ जाएं तो उनके सभी कोणों का योग आप आराम से ज्ञात कर सकते हो इस फॉर्मूले से। फिलहाल हमारे पास चार भुजा है तो चार माइनस दो, दो ही बचा और दो गुने में एक सौ अस्सी, तीन सौ साठ आ जाएगा, जो कि मैंने यहां पर लिख दिया कि चारों कोणों का योग तीन सौ साठ डिग्री होता है। डन, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो भाई ये एक बेसिक सा था कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग क्या होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पर और देखते हैं आगे की बात क्या है। तो यहां पर नेक्स्ट है भाई चतुर्भुज के प्रकार के बारे में, चतुर्भुज कितने टाइप्स के होते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले मैं देखता हूं तो कैसा है। तो पहला मैंने पॉइंट लिख दिया कि भाई ये समांतर चतुर्भुज है। भाई पहला यहां पर लिख दिया भाई समांतर चतुर्भुज। और देखो समांतर चतुर्भुज को कुछ ऐसे लिखा जाता है, ये इस तरह से पैरेललोग्राम, ये छोटा सिंबल इसका ऐसे भी लिख सकते हो, पैरेललोग्राम लिख सकते हैं, समांतर चतुर्भुज होता है। ओके, अब ये आ गया। दूसरे की बात हम करें तो इसी को थोड़ा सीधा कर दिया जाए तो ये हो जाता है आयत। भाई ये आयत भी पढ़ेंगे हम, ठीक है भाई, आयत हम पढ़ लेंगे। उसके बाद थर्ड पार्ट की अगर मैं बात करूं तो थर्ड पार्ट क्या है, तो इसी के अंदर मैंने लिख दिया सम चतुर्भुज। भाई यहां पर लिख दिया सम चतुर्भुज।
सम चतुर्भुज की बात करते हैं, ये आ गया। उसी को अगर थोड़ा सीधा कर दिया जाए तो फिर से ये क्या बनेगा, तो ये बन जाएगा वर्ग। ठीक है भाई, वर्ग बन गया। उसके बाद पांचवा क्या है, तो समलंब चतुर्भुज है, तो यहां पर लिखेंगे समलंब चतुर्भुज। ठीक है, और उसके बाद छठे की अगर मैं बात करता हूं तो छठा हमारे पास क्या है, तो इसे हम पतंग के आकार का लिख लेते हैं भाई, ये पतंग के आकार का है। ठीक है, और उसके बाद एक विषमबाहु चतुर्भुज तो वैसा ही है भाई, कोई से भी चार भुजाएं उसमें कोई भी रूल फॉलो ना हो रहा हो तो उसके अकॉर्डिंग हो गया। तो यहाँ पर क्या है भाई, रूल फॉलो होने वाली चीजें हम देख रहे हैं। तो सबसे पहले हम समांतर चतुर्भुज की बात करें। समांतर चतुर्भुज क्या होता है, तो ऐसा चतुर्भुज जिसके आमने सामने की भुजाएं एक समान होती हैं। ठीक है, ये आपका एक समांतर चतुर्भुज है, ए बी सी और डी, जिसमें ये भुजा इसके बराबर है और ये भुजा इसके बराबर है। भाई ये चीज़, इसके सारी प्रॉपर्टीज भी देखेंगे हम कि क्या क्या चीज़ें होती है। जैसे कि इसके विकर्ण जो होते हैं वो एक दूसरे से अलग होते हैं, लेकिन एक दूसरे को लंब समद्वि, सॉरी सिर्फ समद्विभाजित करते हैं, यानी कि ये इसके बराबर हो जाएगा और ये वाला इसके बराबर हो जाएगा। इतनी बातें होती हैं। ठीक है, और भी कोण बराबर होते हैं, सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम देखते हैं समचतुर्भुज क्या है। तो भाई आमने सामने की भुजा बराबर होती है, इस तरह के होता है। ये थोड़ा टेढ़ा लग रहा है ना, इसी को थोड़ा सीधा कर दो। सीधा अगर जैसे ही मैंने कर दिया, ये आपका फर्स्ट था, फर्स्ट हम इसको लिखेंगे भाई, ये फर्स्ट था। सेकंड में क्या है, इसी को थोड़ा सा टेढ़े को सीधा कर देंगे। सीधा मतलब ये कुछ इस तरीके का बन गया। ठीक है, इस तरीके का बन गया, यानी अब सभी कोण इसके नब्बे के हो चुके हैं और उसी में भाई आमने सामने की भुजा बराबर है। तो उस कंडीशन में ये क्या बन गया, तो ये आपका आयत बन गया, सेकंड वाला आयत, तो ये बन गया। डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई ठीक है, थर्ड की बात करते हैं तो सम चतुर्भुज। अब क्या करेंगे हम, करेंगे इसी के अंदर, इसमें आमने सामने की भुजा हम सारी भुजाएं बराबर कर देते हैं। तो अगर मैं सामने सारी भुजाएं बराबर करता हूं, यानी तीसरे पार्ट के अंदर भाई मैंने एक इस तरीके का बनाया, ठीक है, ये बन गया ए बी सी और डी, इसमें ये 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 चारों भुजाएं बराबर है। अगर किसी चतुर्भुज की चारों भुजाएं बराबर हो जाती है तो उसे सम चतुर्भुज कहते हैं, तो ये हो जाएगा डन। और इसी सम चतुर्भुज को थोड़ा सीधा कर दिया जाए, यानी कि अब मैं इसमें आता हूं कि अगर इसको ऐसा बना दिया गया, ठीक है, तो इसके अंदर क्या हो रहा है, तो भाई ए बी सी डी हो गया, और इसमें सभी कोण 90 डिग्री के हो गए क्योंकि ये सीधा साधा हो गया है। यानी अब इसकी अगर चारों भुजाएं बराबर है तो इसे कहा जाएगा क्या, तो भाई इसे कहा जाएगा वर्ग। डन, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलो अब नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है समलंब चतुर्भुज। समलंब चतुर्भुज क्या होता है तो उसको भी हम डिस्कस कर ही लेते हैं लगे हाथ। तो भाई यहां पर हम देख पा रहे हैं पांचवा समलंब चतुर्भुज। इसके अंदर कोई भी दो भुजाएं जो होती है वो समांतर होती है और बाकी दो भुजाओं से हमें कोई लेना देना नहीं, वो बराबर हो नहीं हो कोई फर्क नहीं पड़ता। ए बी सी डी मैंने लिख दिया। इसके अंदर देख पा रहे हैं कि ए बी जो है ये समांतर होना चाहिए डी सी के। भाई ये देखा इसके समांतर है, कोई भी दो भुजाएं आमने सामने की भुजाएं अगर समांतर है तो उस कंडीशन में वो आपका एक समलंब चतुर्भुज माना जाएगा। डन, इसमें कोई दिक्कत नहीं। तो ये आपका पांचवा था। उसके बाद छठे पार्ट की अगर मैं बात करता हूं तो ये आपका पतंग की शेप का है। पतंग की बात की जाए तो ये इस तरीके की होती है, इसको थोड़ा सा नीचे लंबा कर दिया गया। और इसके अंदर भाई मैंने लिखा ए बी सी और डी, भाई ये इसके बराबर है और इसकी बात करें तो ये इसके बराबर है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ये दोनों भुजाएं बराबर है और ये दोनों भुजाएं बराबर हैं और इनके जो विकर्ण होते हैं वो एक दूसरे पर क्या होते हैं, लंब होते हैं। भाई क्या होते हैं, एक दूसरे पर लंब होते हैं। डन। तो ये हमारे छह प्रकार के चतुर्भुज हैं जिसको नॉर्मली हम स्टडी करते हैं और भी बहुत हैं लेकिन उसको हमें स्टडी करने की जरूरत फिलहाल तो नहीं है। तो फिलहाल हमने ये देख लिया कि छह पार्ट यहाँ पर खत्म। अब चलते हैं नेक्स्ट पर और देखते हैं आगे की चीजें क्या हैं। हाँ जी, तो अगले की बात करें तो भाई आता है हमारा इस चैप्टर के अकॉर्डिंग क्या समांतर चतुर्भुज पर ढेर सारे क्वेश्चन है, यानी समांतर चतुर्भुज सबसे इंपॉर्टेंट है। तो भाई मैं पहले बना देता हूं समांतर चतुर्भुज। तो यहां पर मैंने बनाया पहले समांतर चतुर्भुज। भाई ये इस तरीके से हमने समांतर चतुर्भुज बना दिया, ठीक है। इसको लिखा भाई ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। अब इसमें पूछ, इसमें यहाँ पर बताना है कि भाई समांतर चतुर्भुज के गुण क्या होते हैं, प्रॉपर्टीज क्या होती है। तो पहली प्रॉपर्टीज की बात करूं तो इसमें आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है, यानी ए बी बराबर में डी सी होगा और साथ ही साथ ए डी बराबर में क्या हो जाएगा, बी सी हो जाएगा। ये चाहिए भाई आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है। डन। दूसरी प्रॉपर्टी की बात मैं करूं तो इसके अंदर क्या होता है, तो भाई ए बी जो है वो समांतर भी होता है डी सी के और ए डी जो है वो बी सी के समांतर भी होता है। भाई ये चीज हो गई, ठीक है, यानी आमने सामने की भुजाएं बराबर भी और समांतर भी है। ओके चलो भाई, अब उसके बाद नेक्स्ट चीज क्या है, तो इसके जो विकर्ण होते हैं, इसके विकर्ण जो होते हैं वो एक दूसरे को क्या करते हैं, तो समद्विभाजित करते हैं। मतलब ये इसके बराबर है और ये वाला इसके बराबर है, ठीक है। यानी कि इसमें मैं कह सकता हूं अगर बीच वाले को ओ लिखा तो इसमें विकर्ण की बात करूं थर्ड प्रॉपर्टी के अंदर, तो यहां पर मैं देख सकता हूं भाई ए ओ ए सी बी डी को समद्विभाजित करता है, समद्विभाजित करता है, ठीक है भाई। भाई जो एसी जो है, भाई एसी जो है वो बीडी को, दोनों को एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। यानी इस अनुसार से कहा जाए तो भाई ये इसमें हम देख सकते हैं एओ बराबर में ओसी है और भाई बीओ बराबर में ओडी है, भाई बीओ बराबर में ओडी है, ठीक है भाई। ये चीज हमारे पास आ गई कि बी ओ बराबर में ओडी हो चुका है, बी ओ बराबर में ओडी हो गया, डन, इसमें कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई अब उसके बाद आते हैं नेक्स्ट पर। तो अगला हमारे पास चौथा पार्ट आता है। भाई चौथा पार्ट क्या कहेगा, भाई चौथे पार्ट की बात करें और क्या चीजें बराबर हैं, तो यहां पर एक प्रॉपर्टी आप हम ये भी कह सकते हैं कि भाई इसके आमने सामने के कोण, यानी कि कोण ए जो है, यानी कि मैं कहूं ए कोण जो है वो सी के बराबर होगा और ये डी कोण जो है वो बी के बराबर होगा, ये भी बराबर होगा। यानी कि मैं यहां पर लिख सकता हूं क्या, भाई यहां पर लिख देंगे कोण ए बराबर में कोण सी है और साथ में कोण डी बराबर में कोण बी है। भाई ये चीजें आपकी प्रॉपर्टीज यहाँ पर हैं। ओके भाई ये प्रॉपर्टीज यहाँ पर आ चुके हैं, ये आप देख सकते हो कि समांतर चतुर्भुज जब भी आपको कह दे भाई समांतर चतुर्भुज है तो आप उस कंडीशन में समझ जाओ कि ये सारी चीजें बराबर होगी, यानी इस कंडीशन पे ये सारी चीजों का यूज हम कर सकते हैं अगर क्वेश्चन ने कह दिया कि ये समांतर चतुर्भुज है। अब हम इसी को थोड़ा सा और ब्रीफ में ये देखेंगे कि इसके परिमेय में क्या क्या कहा हुआ है, परिमेय के अकॉर्डिंग ही चीजें प्रूव हुई है, तो परिमेय को हम सभी परिमेय को डिस्कस करेंगे जो कि हमारे इस चैप्टर में दिए हुए हैं। ओके, तो चलते हैं नेक्स्ट पर। अगला हमारे पास है भाई ये परिमेय है। परिमेय कैसे है? तो भाई जैसा कि हम देख, मैं देखता हूँ भाई परिमेय आठ दशमलव एक है और वो क्या कहते हैं भाई यहाँ पर आठ दशमलव एक के अकॉर्डिंग किसी समांतर चतुर्भुज का एक विकर्ण उसे दो सर्वांगसम त्रिभुजों में विभाजित करता है। देखो इसमें सारी प्रॉपर्टीज मिलेगी आपको समांतर चतुर्भुज की। तो यहाँ पर देखिए क्या चीज है, जैसे कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ पहला एक समांतर चतुर्भुज जिसमें लिखा भाई ए बी सी और डी, भाई ये चीज कर दिया, बीच में से ये मैंने यहाँ पर से एक विकर्ण बना दिया, डन, चलो ठीक है। कहा है एक समांतर चतुर्भुज का एक विकर्ण उसे दो सर्वांगसम त्रिभुजों में विभाजित करता है, यानी कि ये अगर मैंने विकर्ण खींचा तो ये जो दो त्रिभुज बने हैं दोनों आपस में सर्वांगसम होंगे। क्या भाई सर्वांगसम होंगे। तो ये कैसे, तो भाई मैं यहां पर लिख देता हूं इसी के अंदर कि भाई त्रिभुज जो हमारे पास है ए डी सी जो है ये सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज सी बी ए के, भाई सी बी ए के सर्वांगसम हो जाएगा। यानी कि भाई क्या देख सकते हैं ये भुजा इसके बराबर है, ये वाली भुजा इसके बराबर है और बीच वाली भुजा तो दोनों में सेम थी ही, तो यानी दोनों आपस में सर्वांगसम हो जाएंगे। तो भाई सी बी ए जो है वो ए डी सी के ए डी सी के सर्वांगसम हो चुका है, डन। पहली प्रॉपर्टी ये कहती है। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट वाले परिमेय में। <coughs> सॉरी, ये कहता है एक <coughs> समांतर चतुर्भुज के सम्मुख भुजाएं बरा, <coughs> बराबर होती है। सम्मुख भुजाएं इससे क्या तात्पर्य है, तो भाई आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है, ये कहना चाहता है परिमेय आठ दशमलव दो। यानी इसके अकॉर्डिंग मैं लिख सकता हूं क्या कि भाई ए बी जो है, भाई ए बी जो है ये बराबर होगा डी सी के, भाई ए बी डी सी के बराबर होगा, और ए डी जो है ये बराबर होगा बी सी के, भाई ए डी बी सी के बराबर है और ए बी जो है वो डी सी के बराबर है, ये हमारे सामने हो गया। ओके, चलो भाई अब उसके बाद नेक्स्ट पर चलते हैं। तो परिमेय आठ दशमलव तीन की बात करते हैं। तो परिमेय आठ दशमलव तीन की अगर हम बात करते हैं तो इसमें कह रहा है यदि एक चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म बराबर है, यानी एक जो आपके पास यहाँ पर देख पा रहे हैं चतुर्भुज के सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म बराबर हो तो वह समांतर चतुर्भुज होगा। ठीक है, अब देखो इसी बात को जस्ट उल्टा कहा गया है। इसमें क्या कहा था, अगर समांतर चतुर्भुज है तो आमने सामने की भुजाएं बराबर होगी। ठीक है, और इसमें कहा है अगर आमने सामने की भुजाएं बराबर है तो ये आपका समांतर चतुर्भुज होगा। ठीक है, वही बात होगी। यानी इसके अंदर क्या है, जब ये समांतर चतुर्भुज है, जब आपका चतुर्भुज ए बी सी डी भाई इसमें कहा है जब ये ए बी सी डी भाई क्या है, समांतर चतुर्भुज है, पैरेललोग्राम है, तब आप कहोगे कि आमने सामने की भुजा बराबर होगी, और जब आपके आमने सामने की भुजा बराबर है तो ये समांतर चतुर्भुज होगा। डन। यानी क्वेश्चन में आपके पास आ सकता है कि अगर आपको कह दे कि आमने सामने की भुजाएं बराबर है तो आप सीधे समझोगे क्या कि भाई ये समांतर चतुर्भुज है। ओके, और अगर आपको कह दे कि ये समांतर चतुर्भुज है तो आप ऑटोमेटिकली आमने सामने की भुजाएं भी बराबर होगी। ओके, चलो भाई, अब उसके बाद नेक्स्ट आता है 8.4 परिमेय, यानी कि भाई बात करते हैं एक समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, यानी कि आमने सामने के कोण बराबर होते हैं, यानी कि अगर ये समांतर चतुर्भुज है तो उस कारणवश कोण ए बराबर में कोण सी होगा, ए कोण सी के बराबर होगा, और साथ ही साथ कोण बी जो है वो डी के बराबर होगा। भाई ये दो चीजें हो गई, बी डी के बराबर है और ए सी के बराबर है। ओके, चलो भाई, अब उसके बाद नेक्स्ट की हम बात करते हैं परिमेय 8.5 क्या कहता है। तो ये कहता है यदि एक चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर है, भाई एक चतुर्भुज है उसके क्या है, सम्मुख कोणों के प्रत्येक युग्म बराबर है, यानी कि अगर को किसी चतुर्भुज में आपको दे रखा है कि आमने सामने के कोण बराबर है तो आप उसे क्या कहोगे कि वो सम, स, समांतर चतुर्भुज होगा ही होगा, क्योंकि इससे पहले वाले परिमेय में यही था, समांतर दिया है तो आमने सामने के कोण बराबर होंगे, और अगर आमने सामने के कोण बराबर है तो वो समांतर होगा। ये बात कहता है 8.5 परिमेय आपका। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं आगे की परिमेय क्या कहते हैं। तो अगले की बात करें तो 8.6 की बात करें तो समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, यानी कि मैं बात करूं यहां पर तो भाई 8.4 के अंदर, एक मिनट, हाँ जी, जैसे कि मैं इस चतुर्भुज की बात करूं तो इसके अंदर ये कह रहा है कि इसके समान चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, यानी कि अगर मैं एक विकर्ण और यहां पर खींचता हूं तो उस कारणवश तो यहां पर ये इसके बराबर होगा। भाई इसमें मैं कह सकता हूं यहां पर कि भाई ये इसके बराबर होगा और साथ ही साथ ये वाला इसके बराबर होगा। भाई ये चीज आएगी, एक दूसरे को क्या कर रहा है, समद्विभाजित करेगा, यही बात कर रहा है यहाँ पर। ओके, और दूसरी बात ये कह रहा है कि यदि चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करें, यानी आपको नहीं दे रखा कि ये समांतर चतुर्भुज है, आपको नहीं दे रखा है समांतर चतुर्भुज है, बस इतना दे रखा है कि इसके विकर्ण जो है वो एक दूसरे को समद्विभाजित कर रहे हैं, बराबर हिस्सों में बांट रहे हैं, तो इतनी सी बात पर ही आप सीधे कह सकते हो कि ये आपका एक समांतर चतुर्भुज है। डन, कोई दिक्कत नहीं। यानी आपको कोई भुजा के बारे में नहीं दे रखा कि आमने सामने की भुजा बराबर है कि नहीं है, समांतर है कि नहीं है, बस इतना दे रखा है कि भाई इसके दोनों विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित कर रहे हैं, समान दो हिस्सों में एक दूसरे बांट एक दूसरे को बांट रहे हैं, तो उस कारणवश ये आपका समांतर चतुर्भुज होगा ही होगा। ओके, चलो भाई, अब उसके बाद क्या है कि 8.8 परिमेय जो है आपका, इसमें कहा जा रहा है कोई समा, कोई चतुर्भुज का समांतर चतुर्भुज होगा यदि उसके सम्मुख भुजाओं का युग्म बराबर और समांतर हो। यानी अब इसके अंदर क्या है कि भाई सबकी चीज के बारे में नहीं कह रखा, इसने कहा है कि भाई जब, भाई इसने कहा है जब कोई एक युग्म, मान लो कि ए बी और डीसी ये आपस में बराबर भी है और साथ ही साथ ए बी और डीसी जो है ये आपस में समांतर भी है। भाई इतना ही, यानी आपको इन दोनों भुजाओं के बारे में नहीं कह रखा, बस कहे भाई आमने सामने की भुजाएं ये क्या है, ये बराबर भी है और समांतर भी है। बस इतनी सी बात पर आप ये कह सकते हो कि ये एक समांतर चतुर्भुज है। डन। इन सभी का उपयोग आपके क्वेश्चंस में होंगे, जिसमें क्वेश्चन को हम सिद्ध कर पाएंगे, प्रूव कर पाएंगे कि कैसे वो समरूप है, कैसे भुजाएं बराबर है, कैसे नहीं, हर चीज़ें यहाँ पर क्लियर होगी। ठीक है, तो ये आपको समांतर चतुर्भुज की सारी प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए, जो कि मैंने एक एक करके आपको बता दी है। अगर आपको थोड़ी भी कंफ्यूजन है तो रिपीट करके दोबारा दोबारा आप इसको पढ़ सकते हो, जिससे कि आप इन सभी चीज़ों को समझ पाओगे, क्योंकि एक एक चीज़ें मैंने यहाँ पर क्लियर करवाई है। ओके, चलो भाई, और बाकी और एक्स्ट्रा चीज़ चाहिए बिल्कुल डीपली, तो उसके लिए क्वेश्चन के लिए आप हमारे पुरानी वीडियोज यानी पूरे NCERT का सॉल्यूशन जो अवेलेबल है भाई, वन शॉट रिवीजन पूरा अवेलेबल है भाई, उसके साथ साथ भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एमसीक्यू सारे अवेलेबल है, तो वहां पर जाके आप प्रैक्टिस करोगे तो प्रैक्टिस करने पर ये सारे क्वेश्चन जो इनके बिहाफ पर होंगे वो आपके माइंड में बिल्कुल सेट हो जाएंगे। ओके, चलो बेटे, ठीक है, तो यहाँ पर ये समाप्त होता है। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, और वो क्या है, तो वो आपका है मध्य बिंदु परिमेय। तो भाई ये मध्य बिंदु परिमेय कहता क्या है, ठीक है भाई, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके आधार पर क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं और वो भी आपको आना चाहिए। तो क्वेश्चन ये परिमेय कुछ ऐसा कहता है कि किसी त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने वाला रेखाखंड तीसरी भुजा के समांतर होता है। यानी बात ये क्या कह रहा है कि अगर कोई त्रिभुज आपके सामने ऐसा है, भाई ये त्रिभुज है, ठीक है भाई, जिसमें मैंने कहा ये ए है, ये बी है और ये सी है, ठीक है। अब इसके अंदर बात कुछ ऐसी हो रही है कि यहाँ पर एक पॉइंट रखा गया जो कि पॉइंट कैसा है, तो भाई ये पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो ये ए बी का मध्य बिंदु है, ए बी का मध्य बिंदु यानी ये भुजा इसके बराबर है, ठीक है, ये और ये बराबर है, इसको मैंने लिख दिया भाई डी। और इधर की बात करें तो भाई यहाँ पर एक बिंदु आ गया ई, और जिसके अंदर ये वाली भुजा इस वाली भुजा के बराबर है, ठीक है, ये भी एसी का मध्य बिंदु है। अगर किसी भी त्रिभुज के अंदर किसी दो भुजाओं के मध्य बिंदु को आपस में मिलाया जाए, यानी इसको इससे मिलाया जाए, तब क्या होगा, तो तब मध्य बिंदु परिमेय ही कहता है कि अगर मध्य बिंदु को आपस में मिला दिया गया तो मध्य बिंदु से जो एक रेखा खींची गई है यानी डीई जो है वो तीसरी भुजा जिस पर कोई बिंदु नहीं है बीसी उसके समांतर हो जाएगी। अगर मध्य बिंदु से खींची गई तो तीसरी भुजा के समांतर हो जाएगी, जैसे कि हम यहाँ पर देख पा रहे हैं तीसरी भुजा के समांतर होता है और वो हमने लिख दिया। ये आपका मध्य बिंदु परिमेय। जब भी आप क्वेश्चन में कभी आपको दिखे कि भाई मिड पॉइंट को मध्य बिंदु को ज्वाइन किया गया है तो ये रेखा इसके समांतर होगी ही होगी। ओके डन। और इसका रीजन साइड में सिर्फ इतना आएगा कि भाई मध्य बिंदु परिमेय के अनुसार। डन, चलो ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है 8.10, जिसमें कह रहा है किसी त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से भुजा के समांतर खींची गई रेखा तीसरी भुजा के को समद्विभाजित करती है। अब देखो क्या चीज हो रहा है भाई, ये कुछ ऐसा कह रहा है कि भाई यहां पर आपको जस्ट इतना पता है, क्या पता है भाई? भाई आपको जस्ट इतना दिया हुआ है कि एक त्रिभुज है, ठीक है, उसकी एक भुजा का मध्य बिंदु है और यहां से एक रेखा खींची गई है, भाई यहां से एक रेखा कैसे खींच दी गई है, ठीक है, और ये जो रेखा है वो यहां पर ई से काटते हुए यहां पर ये एफ जा रही है, ठीक है, एक आगे तक जाती जा रही है। ओके, अब इसने कहा है कि अगर किसी एक भुजा के मध्य बिंदु से एक रेखा खींची जाए जो दूसरी भुजा के समांतर है तो वो तीसरी भुजा को भी मध्य बिंदु पर काटेगी। जैसा कि कहा जा रहा है कि इस त्रिभुज के एक भुजा के मध्य बिंदु से दूसरी भुजा के समांतर खींची गई रेखा, दूसरी भुजा मतलब इसको जब खींचा तो ये दूसरी भुजा इसके समांतर खींची गई है, तो वो तीसरी भुजा को जब काट रही है, तीसरी भुजा को समद्विभाजित करेगी, मध्य बिंदु पर काटेगी। तो यहां पर ये इसमें मध्य बिंदु पर काटेगा, यानी कि यहां पर कह रखा है क्या कि भाई जब भाई डी जो है ए बी का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है भाई, जब डी जो है वो ए बी का मध्य बिंदु है तो उस कंडीशन में क्या होगा। और साथ ही साथ और भी हमें दे रखा है कि भाई डी ई एफ तथा डी ई एफ जो है ये समांतर है बी सी के, भाई डी ई एफ जो है ये समांतर है बी सी के। तो यहां पर इससे हमें पता चलेगा कि तब ये जो ई काट रहा है ए सी को, तो हम लिखेंगे तब ई ए सी का मध्य बिंदु होगा, मध्य बिंदु होगा। ठीक है भाई, भाई यहां पर क्या हो रहा है, तब ई जो है वो एसी का मध्य बिंदु होगा, बात यहां पर खत्म होती है। ओके, तो अब मैं आपको बता दूं इसके सिद्ध भी आते हैं पेपर में, सिद्ध भी आते हैं कि भाई इसको प्रूफ कीजिए, और वो कैसे होगा, तो उसके लिए आपको पुरानी वीडियोस पर जाना पड़ेगा, प्लेलिस्ट में जाइए और प्लेलिस्ट में जाकर भाई इसी वीडियो में आप क्या करोगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट मिल जाएगा, या फिर नॉर्मली आप इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाओगे और वहां पर आप अपनी कक्षा नौवीं के पूरे पूरे कोर्स के प्लेलिस्ट में जाओगे और वहां पर आप अपने चैप्टर चतुर्भुज को सिलेक्ट करना और वहां पर उसके अंदर आपको इसके सभी परिमेय को भी एक्सप्लेन करके बताया हुआ है और वो भी आप वहां पर पढ़ सकते हो। डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई ठीक है, तो भाई यहाँ पर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, यहाँ पर चीजों को मैंने क्लियर करवा दिया कि ये एक्चुअली कहना क्या चाहता है। डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई आते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं आगे क्या है। तो आगे यहां पर हमारे पास एक क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन कुछ ऐसा कहता है कि एक चतुर्भुज के कोण भाई किस अनुसार है, तो तीन अनुपात पांच अनुपात नौ अनुपात तेरह, भाई ये आपको दे रखा है। ठीक है भाई, अब इस अनुपात में है तो इस चतुर्भुज के सभी कोणों कोण ज्ञात करने हैं, भाई सारे कोण ज्ञात करने हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर एक चतुर्भुज बनाता हूँ और इसके अंदर मैंने यहाँ पर ये बना दिया और ये इसमें कुछ ऐसे इस तरीके से है कि ये भाई ये तीन है, ठीक है, ये तीन है, ये पांच है, ये कितना है नौ है और ये तेरह है, भाई इस अनुसार है, यानी ये ए बी सी और डी। अब ये यहां पर हम देख पा रहे हैं कि चारों कोण जो है वो इस अनुपात में है और जब भी अनुपात की बात करें तो उसके साथ आप एक्स लगा देना तो चीजें बड़े आसान से सॉल्व हो जाएगी। तो यहां पर तीन एक्स है, ये पांच एक्स है, ये नौ एक्स है और ये तेरह एक्स है। ठीक है, डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई अब इसी क्वेश्चन में हम यहाँ पर करते हैं जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो यहाँ पर हम लिखते हैं भाई दिया है, इसके अंदर हमने लिखा है यहाँ पर क्वेश्चन में जैसा कि दिया है और दिया है, मैं यहां पर मैं लिख सकता हूं क्या कि भाई इसके अंदर लिया हुआ है भाई एक चतुर्भुज हमें दे रखा है, तो एक चतुर्भुज जो हमें दे रखा है चतुर्भुज ए बी सी डी ये हमें दे रखा है। तो मैंने यहां पर लिखा चतुर्भुज ए बी सी डी में, ठीक है भाई, इसमें हम देखेंगे कि भाई इस चतुर्भुज के अंदर कोण ए, कोण ए कोण बी, या फिर अनुपात में लिखता हूं कोण सी अनुपात कोण डी जो है ये हमें दे रखा है तीन अनुपात पांच अनुपात नौ अनुपात तेरह, भाई ये हमें दे रखा है, ठीक है। और हमें इसमें ज्ञात क्या करना है, तो हम यहां पर लिखेंगे ज्ञात करेंगे, ज्ञात करना है। तो हमें इसके अंदर ज्ञात करना है क्या, तो भाई कोण ए ज्ञात करना है कितने का है, कोण बी ज्ञात करना है कितने का है, और कोण सी ज्ञात करना है कितने का है, और उसके बाद कोण डी ज्ञात करना है कितने का है, ठीक है। ये चारों कोण हमें यहां पर ज्ञात करने हैं, कौन से, A B C D, done, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई अब उसके बाद नेक्स्ट पर आते हैं। तो नेक्स्ट हमारा हल होगा, किस अनुसार हल होगा, तो जैसा कि हमने क्वेश्चन में इसमें पढ़ा हुआ है पहले से कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 180 होता है, ठीक है। तो हम यहां पर क्या करेंगे, यहां पर हमने लिखा भाई माना अनुपात में एक जो है को x बराबर में x मान लिया, यानी जो एक है उसे x मान लिया, ठीक है। जो भी अनुपात हमें दे रखे हैं उसको एक को x मान लिया, ठीक है भाई, या फिर अनुपात की इकाई जो है वो x है, ओके चलो ठीक है। तो यहां पर हम क्या लिखेंगे भाई, तब कोण A प्लस कोण B प्लस कोण C प्लस कोण D, जैसा कि हमें पता है चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 180 होता है, तो इसको लिखेंगे ये हमारा 180 डिग्री आ गया। कितना भाई, 180 डिग्री, क्या उतना होता है, तो नहीं भाई 360 डिग्री होता है भाई, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 होता है, यही लिखना होगा, ओके। त्रिभुज में 180 होता है, ठीक है भाई। तो ए बी सी डी यहां पर हो गया, तो मैंने यहां पर इसके साथ इसका रीजन भी लिख दिया कि भाई रीजन ये आएगा कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग, चारों कोणों का योग, देखो क्या होता है, अगर आप रीजन नहीं लिखते हो, साइड में रीजन नहीं लिखते हो, तो उस कंडीशन में आपके मार्क्स कट सकते हैं, याद रखना। तो ये रीजन भी लिखना ही जरूरी है, ओके चलो ठीक है। अब यहाँ पर ए बी सी डी, जैसे कि हमें पता है ए जो है वो तीन है, तो हम इस ए की जगह क्या लिखेंगे, तो ए की जगह मैंने लिखा तीन, लेकिन इसकी इकाई जो है वो एक्स है, मतलब तीन एक्स। बी कितना है पांच, तो पांच एक्स, सी कितना है नौ, तो नौ एक्स, और डी कितना है तेरह, तो तेरह एक्स, और ये बराबर में तीन सौ साठ है। इनको जब हम जोड़ते हैं तो कितना हो रहा है, तो पाँच तीन आठ, आठ आठ सोलह, सत्रह, सत्रह और तेरह जोड़ेंगे तो तीस आ जाएगा, यानी टोटल ये हमारे पास जो आ रहा है वो तीस एक्स आ रहा है, ठीक है भाई, तीस एक्स आ चुका है, डन। देख रहे हैं तेरह और तीन सोलह और नौ और पाँच चौदह, चौदह और सोलह फिर भी तीस, चलो ठीक है, बराबर में आ रहा है तीन सौ साठ डिग्री, और यहां से अगर मैं एक्स के मान की बात करूं तो ये तीन सौ साठ बटे में तीस आ जाएगा। इस जीरो से जीरो को काट दिया, तीन से काटा तो ये बारह आ गया, यानी कि हम देख पा रहे हैं बारह डिग्री आ चुका है, x का मान बारह डिग्री आ चुका है। क्या भाई, x का मान बारह डिग्री आ चुका है। चलो भाई ठीक है भाई, x का मान जैसे ही बारह डिग्री आए तो वैसे ही हम ए बी सी का मान ज्ञात कर पाएंगे, और वो कैसे, तो हमें पता है कि कोण ए जो है वो कितना है, तीन एक्स है, तो कितना हो जाएगा तीन गुने में बारह, बारह कम बारह, बारह तीन चौबीस, बारह तीन छत्तीस, <coughs> तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ छत्तीस डिग्री, ठीक है। उसके बाद कोण बी की अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पर कितना है तो ये पांच एक्स आएगा और इसके अकॉर्डिंग क्या है तो पांच गुने में बारह है तो बारह पंचे साठ हो जाएगा, ये साठ डिग्री आ चुका है। अब उसके बाद नेक्स्ट कोण सी है और सी के लिए कितना है तो नौ एक्स है और ये हमारे पास जाएगा नौ गुने में बारह, यानी कितना हो जाएगा तो बारह निम्मा एक सौ आठ हो रहा है, ठीक है। तो ये आ गया भाई सी कोण आपका एक सौ आठ डिग्री का। और उसके बाद कोण डी की अगर मैं बात करता हूं तो ये हमारे पास तेरह एक्स है और ये कितना होगा तो भाई बारह, तेरह को बारह से गुणा करेंगे, तेरह को बारह से गुणा करेंगे तो कितना होगा तो बारह बारह एक सौ चवालीस और फिर बारह जोड़ेंगे तो भाई एक सौ छप्पन, तेरह को बारह से करेंगे एक सौ छप्पन आएगा और एक सौ छप्पन यानी कि वन फिफ्टी सिक्स डिग्री। यानी इस अनुसार हमने इसके चारों कोण ज्ञात कर लिए हैं और आपको इसी तरीके से पूरे पैटर्न में क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा, यानी कि भाई क्या दिया है, क्या ज्ञात करना है और क्या हल करना है, इस अकॉर्डिंग चलेगा, ठीक है। वहीं अगर सिद्ध करने की बात की जाए तो भाई दिया है लिखोगे, फिर क्या सिद्ध करना है, फिर सिद्ध पर आएगा, उस तरह से सॉल्व होगा। डन, इस तरह से आप करते हो तब आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। ओके चलो भाई, और बाकी भाई और भी क्वेश्चंस देखने हैं तो इसके बाद डीपली तो वो आप इसके पुराने वीडियोस जो हैं, जो कि आपके हमारे NCERT का सॉल्यूशन है, उसमें आप देख सकते हो और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में भी देख सकते हो। इसके बाद एक क्वेश्चन और देखते हैं यहाँ पर कि भाई एक बेहतरीन क्वेश्चन और क्या है। तो यहाँ पर क्वेश्चन सेकंड वाला कुछ ऐसा कहता है कि भाई ये ये कह रहा है कि दो समांतर रेखाओं, जैसे कि हम देख पा रहे हैं कि L और M, भाई ये L रेखा है और ये M रेखा है, ये दोनों क्या है समांतर हैं, ठीक है भाई। को तिर्यक रेखा P जो है वो क्या प्रतिच्छेद करती है, तो दर्शाइए, क्या दर्शाना है कि भाई अंतःकोण के कोणों के समद्विभाजकों से बना चतुर्भुज आयत है। यानी इसके बाद ये जो अंतःकोण के जो समद्विभाजक हैं इनसे जो चतुर्भुज बन रहा है ये एक आयत है, ये हमें सिद्ध करना है। डन, तो भाई बिल्कुल करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने लिखा दिया है, क्वेश्चन में हम लिखते हैं दिया है। तो भाई दिया है के अंदर जैसा कि हमें पता है दो समांतर रेखाएं L और M है, यानी कि यहां पर हमें दे रखा है क्या कि भाई L जो है वो M के समांतर है, यानी पहली बात क्या तो भाई L जो है वो समांतर है M के, पहली बात तो ये हो गई, डन, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद कह रहा है कि तिर्यक रेखा जो है वो P प्रतिच्छेद करती है। भाई तिर्यक रेखा की बात करें तो ये P एक रेखा है जो L और M को प्रतिच्छेद कर रही है। तो यहां पर हम क्या लिखेंगे कि भाई रेखा P जो है, रेखा P L तथा M को M को प्रतिच्छेद करती है, प्रतिच्छेद करती है, ठीक है भाई। ये क्या हो रहा है कि कि भाई यहां पर हम देख पा रहे हैं जो ये P है वो L और M को आपस में प्रतिच्छेद कर रही है। डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई अब इसके बाद क्या है तो दर्शाइए, क्या दर्शाना है कि अंतःकोणों के समद्विभाजकों से। अच्छा एक और चीज है क्या, अंतःकोणों का समद्विभाजक, यानी कि भाई यहां पर हम देख पा रहे हैं ये जो रेखा है ये बी ए जो है वो इसका समद्विभाजक है, यानी कि ये दोनों कोण बराबर होंगे, ये भी एक्स का है तो ये भी एक्स का होगा, और यहां पर ये भी समद्विभाजक है यानी कि ये एक्स का है तो ये भी एक्स का होगा। और वो क्यों होगा मैं बता देता हूं आपको।
ठीक है, यहां पर देखो सबसे पहले क्या है, तो भाई यहां पर मैं कहूंगा भाई जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ है कि बी ए जो है भाई कोण बी ए कोण P A C, P A C का समद्विभाजक है। भाई यहां पर लिखते हैं भाई कोण पी ए सी का समद्विभाजक है, समद्विभाजक है। ठीक है भाई, यहां पर क्या हो रहा है कि भाई ये जो बी ए जो है वो क्या है, पी ए सी का समद्विभाजक है, ये हमने लिख दिया। डन, चलो ठीक है। और इसी प्रकार से यहां पर क्या है कि भाई इसी प्रकार से यहाँ क्या चीज लिख सकते हैं, तो भाई डी ए जो है वो किसका है, तो भाई सबको एक साथ में लिख देता हूं। अब मैं इसके बाद सबको बार बार ना लिखकर एक ही बार में लिख देंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। तो यहां से मैं क्या लिखता हूं, तो यहां से भाई मैं लिख देता हूं क्या, तो बी ए और उसके बाद बी सी और उसके बाद क्या है डी ए तथा डी सी, डी सी कोण या क्रमशः लिखूंगा, क्रमशः क्रमशः कोण कौन कौन से हो रहे हैं, तो कोण की बात करें तो बी ए जो है वो कोण पी ए सी के, और दूसरा क्या है तो भाई दूसरा बात है बी सी, बी सी किसका है, तो कोण किसका है भाई हमारे पास क्यू सी ए है, कोण क्यू सी ए। और उसके बाद नेक्स्ट क्या है, तो नेक्स्ट की हम बात करें तो भाई यहां पर हमारे पास है डी ए है, तो डी ए की बात करें तो एस ए सी आएगा भाई, कोण एस ए सी तथा भाई तथा की बात करें तो क्या है, तो भाई उसके बाद ये हमारे पास डी सी जो है, डी सी किस कोण का, तो इसका यानी कि आर सी एस का, कोण आर सी एस का समद्विभाजक है, समद्विभाजक है। ठीक है भाई, ये हमें क्वेश्चन में दे रखा है कि भाई यहाँ पर ये सारे लाइन जो है, ये लाइन इसके समद्विभाजक है, इसका समद्विभाजक है, यहाँ से देखा तो ये भी समद्विभाजक है और ये भी आपस में समद्विभाजक हो रहा है। डन, चलो भाई ठीक है। अब इस कारण से जब ये समद्विभाजक है तो उस कारण से हम क्या करेंगे, तो हम इसको करेंगे सिद्ध में। पहले हम लिखते हैं जो दिया है वो तो हमने लिख दिया है, और उसके बाद नेक्स्ट हमें सिद्ध करना है। तो भाई क्या सिद्ध करना है, तो यहां लिखा मैंने सिद्ध करना है। तो सिद्ध करना है कि अगर मैं बात यहां पर करता हूं तो यहां पर हम देख सकते हैं कि हमें सिद्ध करना है कि भाई ए बी सी डी चतुर्भुज ए बी सी डी आयत है, आयत है। देखो आयत कैसे सिद्ध होगा, आयत तब सिद्ध होगा जब इसके सभी कोण जो हैं ए बी सी डी सभी कोण आपस में 90 डिग्री के हो जाएं। भाई सभी कोण ही 90 डिग्री के होंगे तो याद कहलाएगा। डन, चलो ठीक है। अब इसके लिए क्या करेंगे, तो इसके लिए सिद्ध करेंगे, और क्या करेंगे, तो यहां पर मैंने लिखा सिद्ध, भाई यहां पर सिद्ध लिखा, और सिद्ध की हम बात करें तो यहां पर जैसा कि हमें पता है एल और एम जो है वो आपस में समांतर है। यहां पर मैं लिखूंगा जब एल समांतर है एम के, ठीक है भाई, जब एल समांतर है एम के तब उस कंडीशन में कोण पी ए सी जो है, तो हम यहां पर लिखेंगे तब कोण पी ए सी जो है ये बराबर होगा किसके, तो ये बराबर हो जाएगा हमारा आर सी ए के भाई, ठीक है, आर सी ए के बराबर हो जाएगा, आर सी ए, ठीक है भाई, आर सी ए लिख देता हूं मैं, इसके बराबर हो जाएगा। डन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आर सी ए कह लो या एस कह लो, अच्छा आर सी ए ही था तो ए ही लिखेंगे, कोई दिक्कत नहीं भाई, आर सी ए ही आएगा, ठीक है, आर सी ए के बराबर हो जाएगा। कैसे भाई, तो यहां मैं देख पा रहा हूं इसी के अंदर देखो मिटाकर, अब देखो सही से बताऊं, ये कोण इसके बराबर होगा, क्यों, क्योंकि एक तिर्यक रेखा है, दो समांतर रेखाओं को काट है, तो अंतः एकांतर कोण बराबर होंगे। तो यहां पर वही चीज लिखेंगे कि मैंने यहां पर लिख दिया भाई, क्या आएगा, एकांतर अंतः कोण लिख सकते हैं, एकांतर अंतः कोण, ठीक है भाई, एकांतर अंतः कोण है जो कि आपस में बराबर होगा, लेकिन इसी में हमें पता है कि ये रेखा इसको समद्विभाजित कर रही है, ठीक है भाई, समद्विभाजित कर रही है, तो इस कारणवश हम क्या लिख सकते हैं <clears throat> तो इसको मैं लिख देता हूं यहां पर क्या कि भाई इसी को लिख दिया तो दो कोण कौन सा वाला है, तो भाई B A C, B A C, भाई देखो क्या था, पी ए सी की बात करें पूरा कोण है और हमें पता है कि ये कोण इसके बराबर है, तो क्या इस छोटे को मैं डबल लिख सकता हूं कि ये एक्स है और ये एक्स है, तभी तो इसको क्या लिख सकते हैं भाई, ये दो एक्स जो है वो पूरे कोण के बराबर है, यानी कि इसी कोण को डबल कर कर लिखा जा सकता है। तो वही चीज मैंने यहां पर लिखी है कि भाई जो नीचे वाला कोण है <coughs> इसको डबल करके लिखा, वैसे ही हमारे पास यहाँ पर आर सी ए की बात करें, आर सी ए, तो इसमें भी हम इस कोण को डबल करके लिख सकते हैं, तो इसको भी मैंने डबल करके लिख दिया कि ये भी कोण डबल के साथ साथ हमारे पास डी सी एस जो है भाई, कोण डी सी एस जो है ये इसके बराबर हो जाएगा। डन। और ये किस अनुसार, तो क्वेश्चन में ये हमें दे रखा था, तो हम यहाँ पर लिखेंगे दिया है भाई, समद्विभाजक दिया हुआ था तो हम यहाँ लिखेंगे ये चीज़ दे रखी थी, ओके। अच्छा इसको हम क्या करते हैं, एक्स मान लेते हैं, जिससे कि चीज़ें आसान हो जाएगी। ये दो एक्स है तो इसको पूरे को एक्स माना, यानी कि दो एक्स मान लिया हमने, बराबर में ये दो एक्स मान लिया गया है, ठीक है भाई, बराबर में दो एक्स मान लिया गया है। अब इसको लिख दिया गया है क्या, तो दिया है भाई, क्वेश्चन में क्या था, दिया है। इसी अनुसार से अब नेक्स्ट वाले की अगर मैं बात करता हूं तो इसी अनुसार से हम क्या करेंगे, तो यहां पर देख सकते हैं भाई इसमें ये वाला कोण और ये वाला कोण भी आपस में बराबर होगा, और मैं लिखता हूं भाई इसी प्रकार से, इसी प्रकार से क्या हो जाएगा, तो भाई कोण की बात करें तो क्यू सी ए जो है भाई, कोण क्यू सी ए जो है ये बराबर हो जाएगा किसके, क्यू सी ए जो है वो एस ए सी के बराबर हो जाएगा, कोण एस ए सी के बराबर हो जाएगा, जिसे हम क्या लिख सकते हैं, जिसे डबल करके लिख सकते हैं, इस कोण के और इस कोण के डबल करके लिख सकते हैं। और वो कैसे होगा, तो लिखा दो, और यहां पर हम लिख सकते हैं भाई दो के साथ बी सी ए लिख दिया भाई, बी सी ए लिख दिया, और बराबर में इस साइड की बात करते हैं तो डी ए सी लिख दिया, तो भाई दो गुणे में डी ए सी लिख दिया गया है, ये भी बराबर हो गया, ओके। और इसको भी मैंने यहाँ पर दो वाई मान लिया, और ये भी क्वेश्चन में आपको दिया ही हुआ था, तो इसको भी यहाँ पर मैंने लिख दिया भाई क्या दिया है।
ठीक है भाई, ये दिया हुआ है और इस अनुसार से हम क्या देख पा रहे हैं कि ये दो वाई आ गया, यानी अब हमारे पास क्या क्या चीज़ें हैं, तो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये एक्स है और ये वाली चीज़ वाई है, ठीक है, और यहाँ पर ये एक्स है और ये वाली चीज़ वाई है, ये चीज़ हमारे सामने आ चुकी है। ठीक है, ये हमारे पास आ गया है कि ये एक्स है और ये वाई हो गया है, इसको मैं इस अनुसार लिख देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर भी ये चीज़ हमने मिटा दी, डन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब देखिए इससे हम क्या देख पा रहे हैं, तो भाई हम देख पा रहे हैं कि भाई यहां पर से ये दो वाई है, भाई ये क्या है, ये वाई है, ये एक्स है, ये एक्स और ये वाई है, ये चीज हो गया। और इसके अंदर क्या है, हमें पता है ये दोनों, ये इधर के जो दोनों कोणों का योग जो होता है वो कितना होता है, तो 180 होता है। कौन से दो कोण, तो ये पूरा कोण और ये पूरा कोण, इसका योग 180 होता है, होता है कि नहीं होता भाई, बिल्कुल होता है। और ये हमने दो वाई माना हुआ है, तो हम यहां पर लिखेंगे भाई क्या कि भाई मैं यहां पर लिखता हूं तब कोण हमारे पास क्या है, P A C, P A C plus में कोण Q C A, Q C A जो है ये हमारे पास कितना आ रहा है, तो ये आ रहा है हमारे पास 180 डिग्री, ठीक है। और इसको हम क्या लिखेंगे, तो इसको लिखेंगे सह अंतः कोण, सह अंतः कोण, भाई ये क्या होता है, 180 डिग्री ही होता है, ओके। और ये हमारे पास क्या है, ये दो वाई है और ये दो एक्स है, तो इसको हम लिख सकते हैं कि भाई ये हमारे पास क्या आ रहा है, तो दो वाई प्लस में दो एक्स और ये बराबर में 180 है। और यहाँ से देखा तो दो कॉमन ले लिया तो y प्लस एक्स बराबर में 180 आ गया, और इस दो से 180 को काटा तो ये 90 डिग्री आ गया, यानी x प्लस वाई या फिर y प्लस में x, ये 90 डिग्री आ गया, ठीक है। Y प्लस एक्स जो है 90 डिग्री आ गया। और इस अनुसार आप क्या देख सकते हो, तो चतुर्भुज के अंदर कौन सा वाला, तो ये इस चतुर्भुज बी सी डी ए के अंदर, तो भाई ये सी कोण है y प्लस एक्स था तो ये भी 90, भाई x प्लस वाई है ये भी 90, भाई दोनों 90 आ गए। और इसी में अगर त्रिभुज की बात करें तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं ये 90 का है, तो भाई इस साइड जो बचा वो भी 90 का होगा। तो हम यहाँ पर से लिख सकते हैं क्या भाई, तब चतुर्भुज ए बी सी डी में, ए बी सी डी में सभी कोण जो है, जैसे ए जो है ये भी 90 का होगा, बी जो है ये भी 90 का होगा, और सी जो है ये भी 90 का होगा, और जो डी है ये भी 90 का होगा। और इस अनुसार से चारों कोण 90 के हो गए, तो हम लिख सकते हैं तब चतुर्भुज ए बी सी डी जो है यह आयत है। क्या है भैया, यह आयत है। डन, क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये भी एक बेहतरीन क्वेश्चन है, बड़ा क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है और ये आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। ओके, स्क्रीनशॉट ले लो, क्वेश्चन यहाँ पर ये समाप्त होता है। और उसके बाद भाई इसी क्वेश्चन के साथ, भाई इसी क्वेश्चन के साथ हमारा आज का सेशन भी यहाँ पर समाप्त होता है, जिसमें हमने इस चैप्टर को फिनिश कर दिया है, यानी आपका लगभग 30 से 35 मिनट का रिवीजन हो गया है, जिसके अंदर चैप्टर के सारे कॉन्सेप्ट को हमने क्लियर कर लिया और कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लिए। ओके, तो यहाँ पर ये सेशन हमारा समाप्त होता है। इस सेशन को अपने फ्रेंड सर्कल में जरूर शेयर कर देना, जिससे भाई उनको भी इसका फायदा मिल पाए। और इससे पहले के सभी क्लासेस अगर आपने नहीं देखे हैं तो वो सारे जरूर देख लेना। और इसके बाद नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट चैप्टर भी हम करवाने वाले हैं। इस तरह से पूरे चैप्टर, पूरी आपके बुक को पूरा फिनिश करने वाले हैं और आपकी तैयारी बेहतरीन हो जाएगी।
डन। तो स्क्रीनशॉट आपने ले ही लिया था और इसी के साथ हम आज के सेशन को यहाँ पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ। ओके, तो इसके बाद फाइनली मैं आपको बताना चाहता हूं मैग्नेट ब्रेन के बारे में। तो मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। ओके, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो सीबीएसई इंग्लिश मीडियम या फिर CBSE Hindi medium, UP board, Bihar board और भी NCERT रिलेटेड जितने भी बोर्ड्स हैं सभी की प्रिपरेशन यहाँ पर करवाई जाती है, जिसमें भाई हिंदी मीडियम के सातवीं से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषय यहाँ पर ऑलरेडी अपलोडेड हैं। ओके, और साथ ही साथ कॉम्पिटिटिव लेवल के एग्जाम जैसे कि एनटीएससी, ओलंपियाड, सीयूटी, इनकी भी प्रिपरेशन यहाँ पर करवाई जाती है। साथ ही साथ स्पोकन इंग्लिश भी अवेलेबल है और ये सभी कुछ आपको यूट्यूब पर दिखता है और उसके साथ साथ आप हमारी वेबसाइट पर भी देख सकते हो जो कि है W W W dot magnet brains dot com. और साथ ही साथ हमारा मोबाइल एप्लीकेशन magnet brains, इस पर भी सारे कोर्सेज बिल्कुल अरेंज और सिस्टमेटिक तरीके में आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और इनके लिए भी कोई भी आपको फी नहीं पे करनी। और ये सारा कॉन्टेंट आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन मिलता है और वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री, यानी आपसे किसी तरह का कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। डन। तो भाई वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहिए। Okay bye, thank you.